गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, ये आपके ICT subject means information and communications technology की वर्कशीट नंबर टू है। इस सब्जेक्ट को आप कंप्यूटर के नाम से भी जानते हैं। ये वर्कशीट क्लास सिक्स के लिए है। सभी बच्चे रोल नंबर और स्टूडेंट नेम ज़रूर लिखें। फर्स्ट क्वेश्चन है आपका, explain the types of computer. Computer के विभिन्न प्रकार को समझाइए, मतलब कंप्यूटर कितने प्रकार के होते हैं और उनको समझाएं। कंप्यूटर के विभिन्न प्रकार। पहला कंप्यूटर आपका डेस्कटॉप कंप्यूटर है। डेस्कटॉप, डेस्कटॉप कैसा कंप्यूटर है? डेस्कटॉप कंप्यूटर वो होता है जिसको हम मेज के ऊपर रखकर यूज़ करते हैं। मेज के ऊपर रखकर कैसे यूज़ करते हैं? आपने स्कूल में कंप्यूटर देखा होगा जो आपके टेबल के ऊपर रखा होता है, जिसका एक पार्ट माउस होता है, जैसे छोटा सा माउस आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है, ये रहा छोटा सा माउस, ये रहा कीबोर्ड जिस पे टाइप किया जा रहा है, ये आपका मॉनिटर है, ठीक है, ये आपका डेस्कटॉप कंप्यूटर होता है जिसको टेबल पे रख के आप यूज़ करते हैं। उसके बाद है आपका लैपटॉप। उसके बाद है आपका लैपटॉप। लैपटॉप को हम अपने लेग के ऊपर, मतलब पैरों के ऊपर रख के यूज़ करते हैं। लैपटॉप, देखो लैपटॉप कैसे बना है, एल ए पी लैप, फिर टी ओ पी लैपटॉप। अब देखो लैप, लैप का मतलब क्या होता है, गोदी होता है ना। इसी तरह डेस्कटॉप मतलब D E S K desk, desk मतलब टेबल के ऊपर, टॉप मतलब उसके ऊपर। इसी तरीके से लैपटॉप मतलब लैप मतलब गोदी, गोद, टॉप मतलब गोदी के ऊपर रख के। तो आपको लैपटॉप समझ में आया? लैपटॉप आप घर में भी यूज़ करते हैं। लैपटॉप का क्या फ़ायदा है? लैपटॉप जो है इजीली पोर्टेबल है, आप उसको एक जगह से दूसरी जगह आसानी से कैरी करके जा सकते हैं, एक जगह से दूसरी जगह इसको लेकर जाया जा सकता है। लेकिन डेस्कटॉप को आप लेकर जा सकते हैं लेकिन इजी नहीं है। अगर आप पहले घर, फिर ऑफिस, फिर स्कूल, हर जगह इसको डेस्कटॉप को लेके जाएंगे तो आसान तो नहीं होगा। आपको कीबोर्ड अलग से रखना पड़ेगा, मॉनिटर, माउस, सीपीयू, यूपीएस, ये सब चीज़ें लेकर कैरी करनी पड़ेगी। फिर है आपका palm top. Palm top, P A palm, P A L M, palm, palm मतलब हथेली, T O P top, top मतलब हथेली के ऊपर, पाम मतलब हथेली होता है इंग्लिश में, हथेली को पाम कहते हैं ना, पाम टॉप हथेली के ऊपर, जिसको हम अपने हथेली के ऊपर रख के यूज़ कर सकते हैं उसको पाम टॉप कहते हैं। कौन कौन सा होता है? जैसे टैबलेट होता है, स्मार्टफोन होते हैं, आपके घर में जो स्मार्टफोन है जिसमें आप व्हाट्सएप यूज़ कर सकते हैं, ये सब स्मार्टफोन हैं, इनको हम पाम टॉप कहते हैं। लास्ट क्लास में मैंने आपको बताया था ना कि पाम टॉप होता है वो भी कंप्यूटर का ही तरह एक पार्ट है कंप्यूटर का, जो कि आप सारे काम अपने फ़ोन से करते हैं, आप अपने सारे काम फ़ोन से करते हैं, तो ये भी कंप्यूटर का एक टाइप है, ठीक है। और जो पाम टॉप है वो आपका बहुत ही ज़्यादा इजी है कैरी करने में, क्योंकि उसके आप उसको तो आप पॉकेट में रख के कहीं भी घूम सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका था, discuss the procedure of computer. Computer की संरचना के बारे में बताएं, मतलब कंप्यूटर कैसे बना है, कंप्यूटर के बारे में बताएं, कंप्यूटर कैसे काम करता है। पहला है आपका इनपुट यूनिट। फर्स्ट है आपका इनपुट यूनिट, ये रहा इनपुट यूनिट। इस इनपुट, ये जो इनपुट यूनिट है, इस भाग से कंप्यूटर में डाटा एंट्री और आदेश दिया जा सकता है। क्या होता है इससे कि जैसे कीबोर्ड हो गया और माउस हो गया, कीबोर्ड और माउस क्या है आपके इनपुट डिवाइस है। अगर कोई आपसे पूछे इनपुट डिवाइस बताओ तो इनपुट डिवाइस कौन से होंगे, कीबोर्ड और माउस। कैसे? कीबोर्ड से अगर आप कोई भी काम लिखते हैं, ए बी सी डी कुछ भी दबाते हैं, तो वो कहाँ जाता है, कंप्यूटर के अंदर जाता है ना, कंप्यूटर के अंदर जाता है तभी वो स्क्रीन पे आपको दिखाई देता है, है ना। माउस से अगर आप पहले माउस को आदेश देंगे कि यहाँ पे क्लिक कर, मुझे ये खोल के दिखा, ये वाली ऐप खोल के दिखाओ या ये व्हाट्सअप खोलो, जैसे आप अपने फ़ोन में व्हाट्सअप पे क्लिक करते हो ना, जैसे ही आपने अपनी फिंगर से व्हाट्सअप पे क्लिक किया, टच किया उसको, तभी तो वो खुल के आता है, मतलब आपने उसको आदेश दिया ना कि मेरे फ़ोन में ये खुल जाए। इसी तरीके से माउस से क्लिक करेंगे तो जिसको क्लिक करेंगे वो ओपन हो जाएगा। दूसरा है आपका C output unit. Output unit क्या करती है, आपने जो भी कोई काम दिया है, जो भी प्रोसेस करने के लिए बोला है, वो प्रोसेस्ड डाटा आउटपुट यूनिट पर दिखाई देता है। मॉनिटर और प्रिंटर, मॉनिटर और प्रिंटर आपके आउटपुट डिवाइस हैं। जैसे आपने कीबोर्ड से ए दबाया, वो कंप्यूटर के अंदर गया और कहाँ दिखाई दिया आपको, स्क्रीन पर, मॉनिटर पर। आपने कीबोर्ड से ए दबाया, वो तो कंप्यूटर के अंदर गया ना, तो वो इनपुट हो गया। और जैसे ही वो ए आपको दिखाई दिया, वो आउटपुट हो गया। और आपको दिखाई कहाँ पे देता है, मॉनिटर पे, कंप्यूटर की स्क्रीन पर। ये आपका मॉनिटर होता है। आप जो भी काम करते हैं सारा आपको इसी पे दिखाई देता है ना, इसलिए ये आउटपुट डिवाइस है। और आप काम करने का आदेश किससे देते हो, कीबोर्ड से और माउस से, इसलिए ये आपके इनपुट डिवाइस हैं, ठीक है। आपका नेक्स्ट है सीपीयू, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, इसको कहते हैं सीपीयू। सीपीयू को हम क्या कहते हैं, जैसे हमारा दिमाग काम करता है ना, हमारे शरीर के कहीं भी अगर हमने सपोज करो कहीं पे गैस चल रही है, ज़रा सा गलती से टच हो गया, कोई गर्म चीज़ टच कर दी हमने, तो एकदम से हमारा हाथ पीछे हो जाता है। क्यों? क्योंकि हमारा सबसे पहले हमारे दिमाग को पता चलता है कि ये गर्म है, इसको नहीं टच करना, तो फिर हमारा हैंड एक्टिविटी करता है, पीछे हाथ हो जाता है। इसी तरीके से सीपीयू जो है वो कंप्यूटर का दिमाग है, कंप्यूटर का दिमाग सीपीयू को कहते हैं।
ठीक है, जैसे लिखा ना, जिस तरह से हमारे शरीर का सबसे महत्वपूर्ण भाग हमारा दिमाग है, उसी हमारे शरीर के सारे निर्णय लेता है, उसी तरीके से कंप्यूटर के सारे निर्णय सीपीयू लेता है, सारे निर्णय सीपीयू लेता है। इसलिए सीपीयू कंप्यूटर का दिमाग है और बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है कंप्यूटर का। ये आपको ब्लॉक डायग्राम दिया गया है, डाटा इनपुट। डाटा इनपुट का मतलब पहले आप डाटा डालेंगे उसके अंदर, आपने जैसे कीबोर्ड से ए कहा तो सीपीयू उसको प्रोसेस करेगा और फिर प्रोसेस करके कहाँ पे मॉनिटर पे दिखाई दे देगा, आउटपुट आपको दिखाई देगा। प्रिंटर भी आपका आउटपुट डिवाइस है, जो मॉनिटर पे दिखाई देता है उसका आप प्रिंट आउट निकाल लेते हैं ना, वो प्रिंट आउट आपका प्रिंटर के थ्रू निकलता है। आशा है सभी बच्चों को ये समझ में आया होगा।